एक रिपोर्ट के अनुसार इराक में ईरान समर्थित मिलिशिया समूह के संबंध में एक टेलीग्राम चैनल ने अंग्रेजी में पोस्ट किया है, जिसमें संयुक्त राज्य अमेरिका के अंदर अमेरिकी सैनिकों को लक्षित करने को लेकर प्रतिरोध सेल होने का दावा किया गया था। देखिए पूरी खबर।
मध्य पूर्व मीडिया रिसर्च इंस्टीट्यूट के अनुसार सोशल मीडिया पर एक पोस्ट किया गया था, जिस संदेश का स्क्रीनशॉट पोस्ट किया है, जिसमें लिखा गया है कि प्रतिरोध की दूरी आज पहले की तुलना में अधिक मजबूत है। प्रतिरोध कोशिकाएं अमेरिका और इसकी राजधानी में भी निहित है। सूचना के अनुसार पोस्ट जिसमें अमेरिकी सैनिकों का एक कास्केट शामिल था, जिसे कैथरीन इलेक्ट्रॉनिक टीम द्वारा बनाया गया था। वहीं इस टेलीग्राम नेटवर्क में ईरानी मिलिशिया समूहों और समर्थकों द्वारा उपयोग किया जाता है। टेलीग्राम चैनल पोस्ट ने यह भी दावा किया है कि ईरान से जुड़े आतंकवादी गुट अधिक मजबूत हो रहे हैं और आर्थिक समर्थन प्राप्त कर रहे हैं, जबकि इसने अमेरिकी सेनाओं को न केवल इराक बल्कि मध्य पूर्व से पूरी तरह से वापस लेने का आह्वान किया है। समूह ने ज़ायनी शत्रु के रूप में इसका उल्लेख करते हुए इसराइल को धमकी देते हुए कहा, मैं आपके लिए केवल दक्षिण के बारे में संक्षेप में बताऊंगा, जो पहले की तुलना में अधिक मजबूत है और हमारे पास इमाद मुहलेज जैसे हजारों लोग हैं। माना जाता है कि लेबनान में मुगनियई ईरान के गठबंधन और हिजबुल्लाह प्रमुख थे।